नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ाई की बात नहीं, देश में लाखों पढ़े लिखे युवा लोगों की बात करेंगे। कितने सारे लोग हैं जो कि आजकल बहुत सारे पढ़ाई कर रहे हैं। आज युवा लोग बीएड कर रहे हैं, बीटीसी कर रहे हैं, SSC कर रहे हैं, बैंक की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं और लाखों एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं। इन सब पर सरकार बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रही, एकदम बिल्कुल चुप बैठी है। आखिर कब तक इस पर ध्यान देगी सरकार? खासकर गरीब घर के लड़के लड़कियाँ जो कि अपने घर गांव को छोड़कर शहर में जाते हैं, पैसा लेकर जाते हैं, उनके माँ बाप कितनी कड़ी मेहनत करके पैसा देते हैं, वो लोग जाके पैसा दे के एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, पढ़ते हैं, वो लोग भी बेरोज़गार बैठे हुए। आखिर इस सब इस सब पर सरकार क्यों नहीं ध्यान दे रही है? आज हम आपको बता रहे हैं कि कितने करोड़ों लोग बेरोज़गार बैठे हुए हैं और उस पर सरकार बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। हमको लगता है कि इस पर सरकार को ध्यान ज़रूर देना चाहिए। बीएड करके बीएड करके कम से कम यूपी में 20 से 30 लाख लोग बेरोज़गार हैं। SSC में करोड़ों लोग बेरोज़गारी की मार झेल रहे हैं। करोड़ों लोग रेलवे की तैयारी करके बेरोज़गार बैठे हुए हैं। आजकल लगभग 20 से 25 लाख लोग बीटीसी करके प्राइवेट स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार की नौकरी कर रहे हैं। सीजीएल के एग्ज़ाम दो हज़ार सत्रह अठारह में उसकी भर्ती आई थी, उसका अभी तक रिजल्ट रिजल्ट नहीं आया। लाखों लोग रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। आखिर कब तक इतने बेरोज़गार लोग बैठे रहेंगे और सरकार कब कब इन लोगों पर ध्यान देगी? अगर सरकार नहीं ध्यान देगी तो कैसे ये बेरोज़गार लोग रोज़गार पाएंगे? इस पर सरकार को ध्यान ज़रूर देना चाहिए। Railway group D, NTPC 2019 चुनाव से पहले इसकी भर्ती आई थी, उसमें नब्बे हज़ार सीटें थी, जिसमें लगभग ढाई करोड़ लोग अप्लाई किए थे जॉब के लिए। और उसमें सरकार बोली थी कि पाँच पाँच सौ रुपये का फॉर्म भरा रहा, भर, भरा जा रहा था और सरकार बोली थी कि हम चार सौ रुपये वापस कर देंगे। उसका पैसा वो वो वापस भी नहीं की और ना ही एग्ज़ाम कराई। उसमें कम से कम दो हज़ार करोड़ का फ़ायदा सरकार को हुआ है और वो पैसा भी वापस नहीं आया। तो ऐसे कितने सारे लोग बेरोज़गार पड़े हुए हैं। इन सारे लोगों पर सर, लोगों पर सरकार को ध्यान देनी चाहिए, नहीं तो कुछ दिन में ऐसा हो जाएगा कि लोग सरकार के खिलाफ नारा उठा बोलने लगेंगे, आवाज़ उठाने लगेंगे। आखिर क्या करेंगे ऐसे युवा लोग? तो ऐसे नहीं चलेगी आपकी सरकार। इसलिए आप सरकार से रिक्वेस्ट है कि आप इन लोगों पे, इन युवाओं लोगों पे ज़रूर ध्यान दें। और आज 11 बजे एक नया ट्रेंड चल रहा है, speak up for teachers, speak up for SSC railway students, hashtag लगा के इस पर आप ट्विटर पे ट्रेंड करिए इन सारी चीज़ों की, ताकि सरकार के पास ये आवाज़ जा सके और हम हम युवाओं की आवाज़ सरकार के पास जा सके। धन्यवाद।